वेकम तो सिली पॉइंट और आज डे फॉर पाकिसान वर्सेस सिरिलंका टेस्ट नहीं हो पाया क्योंके वेट आउर फील थी और सारी रात बारिश होती रही अभी भी फोकास्ट है बारिश होने की शक्तल से मैं खुश लग रही मगर मैं बिलकुल खुश नहीं हूँ मौसम ब पाकिसान सिरलंगा के टेस्ट की बात की जाए तो अब क्या हो सकता है क्यूंकि आज का तो पूरा दिन होगया स्वाया पिछले बी दो दिन जो है डे टू डे थी की जब बात करते हैं तो उस वक्त जो है कुछ भी नहीं हो सका थोड़ा-थोड़ा मैच हुआ ना मोमेंटम तो क्या सुलूशन हो सकता है कि यह किसी तरफ जा सके या नहीं बट रिजल्ट की तरफ जाने का सिर्फ और सिर्फ एक सुलूशन हो सकता है विच इस के इनिंग फोर फीट कर दी जाए उसका पूरा तरीका यह है क्या आपको पता यह तेस्ट चांपिशिप के टेस्ट पॉटल हंडरण ट्वैंटी पॉइंट्स है दो टेस्ट मैच्च के यानि 60-60 टेस्ट मैच्च एक मगर अगर यह टेस्ट माइच जो होता यह तो दोनों टीम्स को मिलते हैं 20-20 पॉइंट पर दोनों टीम में से एक टीम जो है वो 60 पॉइंट भी हासल कर सकती है वह इस तरी तो आप फिर तेस्ट मैच का कोई रजल्ट आ सके वड़ा तो देज नो चार्ण्स के रजल्ट आ सके एक दिन रह गया है अगर तो दोरो टीम खुश है और वीज बीज पॉइंट्स लेके तसल्ली में हैं तो सईयद उन्हों इस तरह तसल्ली करने हैं मगर अगर कहीं ये देखते हैं कि इनको रिजल्ट चाहिए और रिजल्ट ओरियंटेड होना चाहिए तो ये एक टेक्निक है जो की जाएगी विच लुक्स प्रिटी डिफिकल्ट मेरा ख्याल से दोनों टीम्स कुश होंगी कि दोनों 20-20 पॉइंट्स लेके बैट जाएं क्यो होग कल फिर से जो है वो बादल इदर उदर से कहीं से ना आ जाएं फिर से कोई बारिश का मसला ना हो जाएं नो बैड लाइफ नो वैट आउट कील्ट बिकर्स इनफ इनफ हम टेस्ट की वापसी का दस साल से इंतजार कर रहें और दस साल बाद भी अगर इतना मुश्किल ह टेस्ट करवाना सो आई हो आई तिंग कि हमें जो है किसी ऐसे शेहर चले जाला चाहिए जा बिल्कुल बारिश का हमें खत्रा ना रहे और वहां जाके टेस्ट मैचे सारे खिलवाने चाहिए कल पता चलेगा कल क्या होता है क्या डिसिजिन लेती है दोनों टीम या फिर ऐसे क्या चाहिए जई जएव हो आई है